नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। अपने यौगिक टॉपिक चल रहा था जिसमें हम महत्वपूर्ण टॉपिक यौगिक हैं वो इसमें पढ़ेंगे। पहला नाम आता है अमलगम। अमलगम एक मिश्रण होता है। अमलगम जैसे ये एक केन है, उसमें तांबा, जस्ता, मैंगनीज और चांदी इन सबको मिला के घोल तैयार किया जाता है। उस घोल का नाम दे दिया गया अमलगम। अमलगम मिश्र धातु, क्योंकि ये क्या होता है अमलगम मिश्र धातु क्यों बोला गया है इसको अमलगम को, क्योंकि इसमें इतनी सारी चीज़ों को मिला के इसका मिश्रण तैयार किया गया है, उसे बोलते हैं, उस मिश्रण का नाम है क्या है, अमलगम। वह धातु जो अमलगम का निर्माण नहीं करती, यानी कि ये जो तांबा, जस्ता, मैंगनीज और चांदी ये तो अमलगम का निर्माण करती हैं। ये एक क्वेश्चन आया हुआ भी है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु है जो अमलगम का निर्माण नहीं करती, यानी कि कभी भी इसको मिला दो तो अमलगम नहीं बनेगा। जैसे लोहा, प्लेटिनम, कोबाल्ट, निकल और टंगस्टन, ये ऐसे हैं जो कभी भी इनको किसी भी के साथ ही मिला दो लेकिन ये अमलगम का निर्माण नहीं करते। तो लोहा, प्लेटिनम, कोबाल्ट, निकल और टंगस्टन कभी भी अमलगम का निर्माण नहीं करेंगे। ये हो गया अमलगम। अब हम हमारा नेक्स्ट आता है यौगिक अमलराज। अमलराज का दूसरा नाम है एक्वा रेजिया। अमलराज, अमलगम तो क्या है, तांबा, जस्ता, मैंगनीज और चांदी का मिश्रण, और अमलराज हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का मिश्रण होता है। एक्वा रेजिया भी बोलते हैं। अमलराज आ जाएगा नाम या फिर एक्वा रेजिया। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का को हम प्रेजेंट करते हैं एच सी एल से, और नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री। अब इनमें अनुपात पूछा जाता है कभी कभी कि अमलराज में जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या फिर एच सी एल और एच एन ओ थ्री का मिश्रण का जो अनुपात है वो क्या होता है। तो इसमें अमलराज में सबसे ज़्यादा जो तीन अनुपात एक का रहता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तो तीन होगा तो तब नाइट्रिक अम्ल कितना होगा, एक। तो इनका अनुपात कितना निकलता है, तीन अनुपात एक, यानी तीन भाग तो होगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का और एक भाग नाइट्रिक अम्ल का होगा, तब ये मिश्रण तैयार किया जाता है, उसे बोला जाता है अमलराज। अमलराज इसको ऐसे बोला जाता है क्योंकि ये जो सोने, चांदी और प्लेटिनम है, इनको साफ करने के लिए, इनको चमका लेने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इनको निस्तारण करने के लिए सोने, चांदी और प्लेटिनम की सबसे ज़्यादा महंगा सोना, चांदी, प्लेटिनम ये क्या होते हैं, बहुमूल्य धातुएं हैं। तो इनको साफ करने के लिए इसको, इस घोल को तैयार किया जाता है, यानी इस अमल को तैयार किया जाता है। तो सबसे ज़्यादा अमल में राजा हो गया, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया, अमलराज। अक, अमलराज या फिर अक्वा रेजिया। मिश्रण याद रखेंगे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल, जिसमें अनुपात ही पूछा जाता है तो तीन अनुपात एक है। पटवार में आया हुआ क्वेश्चन है, 2016 की जो पटवार हुई थी उसमें क्वेश्चन आया था कि 18 कैरेट सोने में अशुद्धि की प्रतिशतता बताओ, कि 18 कैरेट सोने में में अशुद्धि की प्रतिशतता बताओ। तो सबसे पहले हमें ये पता होता है कि शुद्ध सोना, मैंने पहले वाली वीडियो में बताया था कि शुद्ध सोना कितना कैरेट होता है, 24 कैरेट शुद्ध सोना होता है। यहाँ पे कितना दे रखा है, 18। तो हमें इसमें अशुद्धि निकालनी है तो अशुद्ध सोना कितना होगा, चौबीस में से हमने क्या घटा दिया, अठारह घटा दिया, क्योंकि इसमें दे रखा है कि अठारह कैरेट सोना, तो निकल के आया छः। अब अशुद्ध सोना क्या जो प्रतिशत है वो हमें निकालना है, तो प्रतिशत करेंगे तो हमें पता है कि छः में से छः आया निकल के, जैसे आप अपने प्रतिशत निकालते हो रिजल्ट में, तो वही है इसमें आपने अशुद्ध सोना निकाल लिया पहले तो छः आएगा ऊपर, फिर ट्वेंटी फोर आ गया नीचे गुणा सौ, तो कितना प्रतिशत हो गया इसमें सोना के प्रतिशत है पच्चीस प्रतिशत तो अशुद्ध सोना है, और वैसे अगर अशुद्ध सोना है तो कितना प्रतिशत है, छः प्रतिशत। तो इसमें सीधा सीधा पूछा था, पूछा गया था कि सोने का अशुद्ध सोने का प्रतिशत कितना है, तो पीछे सो पच्चीस प्रतिशत इसमें क्या है अशुद्ध सोना, और बाकी का पिचहत्तर प्रतिशत प्रतिशत क्या होता है शुद्ध सोना। तो ये पटवार में पूछा हुआ क्वेश्चन है। थर्ड अपनी, अपना यौगिक है अधातुक सल्फर गंधक। अधातुक सल्फर गंधक से आपको पता लग रहा है कि जो सल्फर गंधक है वो क्या है, अधातु है। सल्फर इसमें होती है पॉइंट जीरो पाँच प्रतिशत। सल्फर की प्रकृति हमेशा क्या रहेगी, मुक्त अवस्था में रहती है, यानी एनवायरनमेंट में सल्फर पाई जाती है। लहसुन और प्याज में कड़वाहट होती है वो है ना सल्फर की वजह से ही होती है। लहसुन और प्याज में कड़वाहट पाई जाएगी सल्फर की वजह से। और गंध जो पाई जाती है लहसुन और प्याज में, उनमें पोटेशियम पाई जाती है। तो आपने देखा होगा अगर आपने प्याज काटे हैं तो उसमें आपके क्या रह जाएगी, हाथों में स्मेल आ जाती है, तो वो पोटेशियम की वजह से है। और जब आप खाते हो तो ये आपको कड़वे लगते हैं, तो ये कड़वाहट किसकी वजह से होती है, सल्फर, सल्फर की वजह से। ये सल्फर एनवायरनमेंट में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। सल्फर की मात्रा होती है पॉइंट जीरो पाँच प्रतिशत। इसका प्रयोग किया जाता है पेट्रोल, पेट्रोल है उसके शोधन में। रबड़ के अबर क्या करना है हमें, रबर में हमने क्या मिलाया, सल्फर, या फिर सल्फर में रबर मिला दो, एक ही बात है। रबर में क्या मिला दिया, सल्फर मिला दिया। अब इसको क्या किया गया, इस घोल को गर्म किया गया, टेम्परेचर रखा गया 150 डिग्री सेंटीग्रेड। तब ये क्या हो गया, ये जो सल्फर है वो लचीला व कठोर रबड़ बन जाएगा। यानी रबड़ में अगर हमने क्या किया, सल्फर को मिलाया और उसको गर्म किया 150 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तब हमें जो लचीला रबड़ था वो क्या हो गया, लचीला व कठोर रबड़ हमें प्राप्त हो गया। इसका प्रयोग टायरों में किया जाता है, जो टायर होते हैं उसमें प्रयोग होता है। और ये संपूर्ण क्रिया की, उसकी संपूर्ण क्रिया का नाम क्या है, वल, वल्कनीकरण। वल्कनीकरण कर दिया हमने, रबड़ को क्या कर दे दी, मजबूती दे दी सल्फर मिला के 150 डिग्री सेंटीग्रेड पर। जो प्राकृतिक रबर होता है वो आइसोप्रीन का क्या होता है, बहुलक होता है। ये आपको याद रखनी है ये चीज़ की जो प्राकृतिक रबर हमें प्राप्त होता है वो आइसोप्रीन का क्या होता है, बहुलक होता है। पेड़ के तने से जो प्राप्त सफ़ेद दूध होता है उसे बोलते हैं, उसका नाम है लेक्टिस सीर, उसको बोलते हैं।
और हमने इसमें क्या मिला दिया, एसिटिक अम्ल और मिला दिया। पेड़ से तो हमने क्या प्राप्त किया, लेटेक्स क्षीर, जो वाइट वाइट दूध सा होता है। कुछ आपने देखा होगा कि पेड़ों पे क्या हो रहा है, कट लगाए रहते हैं और उनके नीचे क्या लगाए रहते हैं, दूध एकत्रित करने के लिए पात्र रहता है। तो वो क्या होते हैं, उसे क्या नाम दे दिया गया, लेटेक्स क्षीर। अब उसमें एसिटिक अम्ल मिल अम्ल मिलाते हैं, तब हमें क्या मिलता है, प्राकृतिक रबड़ प्राप्त होता है। अब इस प्राकृतिक रबड़ को क्या किया गया, ये रबड़ हमें प्राप्त कर कर दिया और हमने क्या किया, उसमें सल्फर मिलाई। सल्फर मिला के वल्कनीकरण की क्रिया के द्वारा जो गर्म किया 150 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तब ये कठोर रबड़ हमें प्राप्त हो गया और इनका निर्माण टायर और ट्यूब में होता है। तो आपने देखा होगा कि जो सल्फर प्रदूषण है ये इसी वजह से होता है क्योंकि ये जो टायर ट्यूब है उनमें जो रबड़ रहता है उसमें सल्फर भी रहता है, इस वजह से सल्फर का प्रदूषण होता है टायर और ट्यूब जब घसते हैं, जब गाड़ियाँ चलती हैं तब। अपरूप एवं अपरूपता, ये दो नाम आते हैं। एक तो नाम आता है अपरूप क्या होता है और एक अपरूपता क्या होती है। तो सबसे पहले देखो अपरूप, किसी तत्व है, किसी तत्व में क्या है, उसके दो रूप हैं, दो या दो से अधिक रूप में संरचना तथा भौतिक गुण क्या है, भिन्न भिन्न है, लेकिन रासायनिक गुण क्या है, समान है। यानी कि जो रासायनिक क्रिया होगी वो तो जो रासायनिक गुण होते हैं वो तो समान है, लेकिन उनकी संरचना और उनके जो भौतिक गुण जैसे आकार हो उनकी, तो वो सब वो क्या होंगी, अलग अलग होंगी। संरचना भिन्न है, भौतिक गुण भिन्न है, लेकिन क्या समान है, रासायनिक गुण समान है। ऐसे तत्व तो क्या कहलाएंगे, अपरूप, यानी कि वो एक दूसरे के क्या रूप हैं, क्योंकि उनका संगठन तो सेम ही है, लेकिन उनके जो क्या हो गए, रासायनिक गुण समान समान है, लेकिन वो बाहर से हमें देखते हैं, यानी भौतिक गुण, भौतिक गुण वो होते हैं जो हमें बाहर से दिखाई देते हैं और उनकी संरचना हमें दिखती है। तो यानी भौतिक गुण तो समान है, लेकिन अंदर से उनका जो रासायनिक संगठन है वो है होगा समान, और भौतिक और संरचना हमें क्या दिखाई देती है, अलग अलग, वो होती है अपरूप। और ये जो अपरूपता ग्रहण किए हुए जो तत्व होते हैं, ये गुण है, ये कहलाती है अपरूपता। तो अपरूप समझ गए, एक ही तत्व है कि दो या दो से अधिक रूप जो क्या होते हैं, संरचनात्मक तथा भौतिक गुण होते हैं, उनके भिन्न होते हैं, लेकिन रासायनिक गुण से क्या होते हैं, समान होते हैं। ऐसे तत्व होते तत्व कहलाते हैं अपरूप, और ऐसा गुण तत्वों का अपरूपता कहलाता है। जैसे अब आएगा सल्फर। सल्फर पढ़ रहे थे हम, तो सल्फर की अपरूपता होती है दो, यानी कि संरचना बाहर से समान होगी लेकिन इनकी रासायनिक संगठन है वो सेम ही होगा। क्रिस्टलीय सल्फर और अक्रिस्टलीय सल्फर। सबसे पहले पढ़ते हैं क्रिस्टलीय सल्फर। क्रिस्टलीय सल्फर को रवेदार भी सर, सल्फर भी कहते हैं, क्योंकि आगे इसमें क्या होते हैं, रवे से रवे से होते हैं। जैसे आप अगर हाथ में लोगे तो उसमें रवे आपको दिखाई देंगे। तो क्रिस्टलीय सल्फर क्या हो गया, रवेदार होगा। अब रवेदार जो क्रिस्टलीय सल्फर है उसको भी दो भागों में बांटा गया है, एक तो रोमेबिक सल्फर, एक mono monoclinic sulphur sulphur. Rhombic sulphur है उसको अल्फा सल्फर भी बोलते हैं, और मोनोक्लिनिक जो सल्फर होता है उसको बीटा सल्फर भी कहते हैं।
रोमोबिक सल्फर की एक विशेषता यह है कि जल में अविलेय होता है और कार्बन डाइसल्फाइड में भी ये विलय हो जाता है। उसी प्रकार से ये मोनोक्लिनिक भी क्या करता है, जल में अविलेय होता है और कार्बन डाइसल्फाइड अगर इसमें मिला दी जाती है तो ये क्या हो जाएगा, विलय हो जाएगा। मोनोक्लिनिक को मोनोक्लिनिक क्यों बोलते हैं? एक तो इसका नाम बीटा बीटा से इसको पहचानते हैं और इसकी आकार क्या होती है, सुई के समान रहता है, इसलिए इसे इसे शंकु सल्फर भी कहते हैं। मोनोक्लिनिक सुई का आकार शंकु सल्फर, रोब रोमेबिक अल्फा से इसको क्या करते हैं, प्रेजेंट करते हैं। तो क्रिस्टलीय सल्फर हो गया, क्रिस्टलीय सल्फर कैसा होगा, रवेदार होगा। ये दो पार्टों में डिवाइड करके होता है, रोमेबिक सल्फर और मोनोक्लिनिक। रोमेबिक सल्फर अल्फा से और मोनोक्लिनिक बीटा से। अब आता है अक्रिस्टलीय सल्फर। अक्रिस्टलीय सल्फर क्या हो गया, बेरवेदार होगा क्योंकि इसमें रवेदार नहीं होंगे। जैसे प्लास्टिक, प्लास्टिक को वाई से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे आपने क्या किया, रबर को क्या किया, एक पात्र है, पात्र में पानी भरा हुआ है, तो गर्म उबलते हुए सल्फर को अगर आप इसमें ये जो पात्र है गर्म उसमें रख देते हैं तो रबर हमें क्या प्राप्त होगा, समान प्राप्त होगा। ये जो प्लास्टिक है वो रबर के समान हमें प्राप्त हो जाएगा। तो ये प्लास्टिक सल्फर होता है। सल्फर का दूध ये सफ़ेद दवाई बनाने में प्रयुक्त होता है। ये अक्रिस्टलीय सल्फर के प्रकार हैं। एक तो प्लास्टिक, प्लास्टिक कैसे बन जाएगा वो कि अगर आप गर्म सल्फर को पात्र में ठंडे पानी में डालोगे तो ये रबर के समान क्या होगा, अपना व्यवहार दिखाएगा। सल्फर का दूध, सल्फर का दूध को सफ़ेद या दवाई बनाने में प्रयोग किया जाता है। ये सफ़ेद रंग का होता है इसलिए बोलते हैं सब सल्फर का दूध। कोलाइडी क्या होता है, तनु नाइट्रिक अम्ल में एच टू एस प्रभावित करते प्रवाहित करते हैं तब हमें ये कोलाइडी तत्व प्राप्त होता है सल्फर का। इसका उपयोग क्या होता है, देखो सल्फर का औद्योगिक उत्पादन में, बारूद बनाने में, दियासलाई में, कीटनाशक में, जो चर्म रोग होता है उनमें भी सल्फर का उपयोग किया जाता है। दस्त रोकने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। ये सल्फर के थे अपने, सल्फर की पहचान हो गई आपको। अब देखो हम पढ़ते हैं फास्फोरस। फास्फोरस का परमाणु क्रमांक होता है पंद्रह, इसका परमाणु भार होता है इकतीस। परमाणु क्रमांक फास्फोरस का कितना है पंद्रह, परमाणु भार है इसका इकतीस। हमेशा फास्फोरस क्या करेगा, फास्फोरस को अगर आप अंधेरे में रखा रख रखा है तो अंधेरे में हमेशा चमकेगा। तो फास्फोरस की पहचान होती है कि फास्फोरस अंधेरे में चमकता है। जानवरों की हड्डियों में अट्ठावन प्रतिशत तक क्या होता है, कैल्शियम फॉस्फेट होता है। और मानव शरीर के लिए भी फास्फोरस क्या होती है, ज़रूरी होती है। फास्फोरस हमारा हमारे शरीर में होना बहुत ज़रूरी है। अब फास्फोरस के अपरूप, सल्फर के कितने अपरूप थे, दो। फास्फोरस के कितने अपरूप हैं, पाँच। देखो सफ़ेद फास्फोरस, सफ़ेद फास्फोरस पी फोर से इसको क्या करते हैं, प्रेजेंट करते हैं। ये सफ़ेद फास्फोरस जहरीला होता है, लहसुन जैसी इसमें क्या आती है, गंध आती है। जब अगर आप इसको देखोगे तो इसमें क्या आएगी, लहसुन जैसी गंध आएगी। ये सफ़ेद, पहले तो सफ़ेद फास्फोरस इसका नाम कैसे पड़ा, क्योंकि ये सफ़ेद रंग का होता है, लेकिन बाद में धीरे धीरे जैसे इन्वायरमेंट में बाहर आता है तो इसका रंग क्या हो जाता है, पीला हो जाता है।
ये इसमें जो सफ़ेद फास्फोरस की जो कंपनियाँ होती हैं, बनाने की कंपनियाँ होती हैं, अगर उसमें कोई कर्मचारी काम करता है तो उसकी एक बीमारी होती है, फ्लोरोसिस बीमारी, जिसमें क्या होती है, जो जबड़े की हड्डियाँ होती हैं वो क्षय हो जाती है, यानी टूट टूट के बाहर पड़ जाती है। जबड़े में जबड़े की हड्डियाँ नहीं रहती उनका, अगर आप जबड़ा देखो तो उनका मुँह टेढ़ा सा रहता है, क्योंकि हमारे बोलने में जबड़ा है ना वो बहुत महत्वपूर्ण सहायता प्रदान करता है। तो कर्मचारियों की रोग कौन सा होता है, इस रोग का ही नाम आपको याद रखना है कि सफ़ेद फास्फोरस के अगर ज़्यादा कॉन्टेक्ट में रहते हैं तो फोर्सिजा नामक बीमारी होती है। जल में इसको जल में रखा जाता है सफ़ेद फास्फोरस को, क्योंकि ये क्या पकड़ लेता है, आग पकड़ लेता है। ये स्वतः चमकता है, इसलिए इसको क्या नाम दे दिया गया, प्रतिदीप्त फास्फोरस नाम देते हैं इसको। सफ़ेद फास्फोरस क्योंकि ये स्वतः चमकता है इसलिए इसको क्या नाम दिया गया, प्रतिदीप्ति फास्फोरस। सफ़ेद फास्फोरस प्लस कास्टिक सोडा। अब हमने क्या किया, सफ़ेद फास्फोरस में मिला दिया कास्टिक सोडा और फिर इसको गर्म किया। गर्म किया तो हमें क्या प्राप्त होती है, फॉस्फीन गैस प्राप्त होती है। तो फॉस्फीन गैस कैसे प्राप्त हुई, सफ़ेद फास्फोरस में मिलाया कास्टिक सोडा, फिर उसको गर्म कर लिया, तब तब हमें प्राप्त होती है फॉस्फीन गैस। अब आती है लाल फास्फोरस। लाल फास्फोरस पी टू, सीधा दो नीचे, वो सफ़ेद फास्फोरस क्या था, पी फोर, ये लाल फास्फोरस क्या है, पी टू। ये जटिल श्रृंखला वाला होता है लाल फास्फोरस। इसका प्रयोग किया जाता है दियासलाई बनाने में। ये गंध रहित होता है, जबकि सफ़ेद फास्फोरस कैसा था, उसमें लहसुन की जैसी गंध आ रही थी, इसमें कोई भी गंध नहीं है लाल फास्फोरस में। इसका गलनांक क्या होता है, उच्च होता है, क्योंकि इसकी श्रृंखला क्या है, जटिल श्रृंखला है। अब आता है काला फास्फोरस। काला फास्फोरस को अगर आप देखोगे तो परतदार की संरचना होती है इसकी। बैंगनी फास्फोरस, इसे बोलते हैं हिट रोफ धातु भी बोलते हैं, तो बैंगनी फास्फोरस हिट रोफ धातु। फोर्थ है फास्फोरस के, इसका जो फाइव वाला है उसके अपरूप का कोई उपयोग नहीं है। आप इसको सफ़ेद फास्फोरस, फास्फोरस में आपको देखो क्या याद रखना है, फास्फोरस में आपको परमाणु क्रमांक याद रखना है कि फास्फोरस का परमाणु क्रमांक होता है पंद्रह, परमाणु भार होता है इकतीस और अंधेरे में चमकता है। सबसे ज़्यादा चमकता है सफ़ेद फास्फोरस, ये स्वतः जलता है इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्रतिदीप्ति भी इसके इसके बोलते हैं। लाल फास्फोरस भी आपको याद रखना है कि ये गंध रहित होता है, गलनांक इसका उच्च होता है। और काला फास्फोरस, बैंगनी फास्फोरस ये आपसे पूछेंगे नहीं। ओजोन, ओजोन है वो देखो ओ थ्री, ओजोन को प्रेजेंट करते हैं ओ थ्री। ओ थ्री है तो इसमें क्या होगा, ये ऑक्सीजन का ही क्या होता है, अपरूप होता है। ओजोन क्या है, ऑक्सीजन का ही अपरूप है। ओजोन को नवजात ऑक्सीजन भी प्राप्त की जाती है इसमें। और ये क्या होता है, एक सबसे ज़्यादा ऑक्सीकारक होता है। ओजोन क्या होता है, सबसे अधिक ऑक्सीकारक क्षमता होती है इसमें। उपयोग किया जाता है इसका कृत्रिम रेस, रेशम में, विरंजक में, रोगाणुनाशक में, पीने के पानी का शुद्ध करने में भी ओजोन का प्रयोग किया जाता है। और आज आपको पता ही है कि एक ओजोन गैस होती है।
ओजोन परत भी होती है। ओजोन परत क्या होती है? सूर्य की पराबैंगनी किरणों से हमें क्या करती है? बचाती है। सेकेंड है हाइड्रोजन पेरोक्साइड। ये गैसें आ रही हैं तो ओजोन गैस हमने पढ़ ली और हाइड्रोजन पेरोक्साइड। सबसे पहले देखो हमने क्या पढ़ा था, अमल, अमलगम पढ़ा, फिर अमलराज पढ़ा। तो अमलगम अमलराज में से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है। सल्फर पढ़ा दिया, फास्फोरस पढ़ा दिया, अब गैस है ओजोन गैस। ओजोन गैस के बारे में ज़्यादा पूछा नहीं जाता, आएगा तो ऐसे ही आएगा कि ओजोन गैस है उससे वो क्या होता है, किसका अपरूप है, तो ओजोन गैस है ऑक्सीजन का अपरूप होता है। Hydrogen peroxide H two O two, इसकी खोज की थी थिनार्ड ने। थिनार्ड नाम याद रखना, हाइड्रोजन की खोज की थी थिनार्ड, हाइड्रोजन पेरोक्साइड की खोज की थी थिनार्ड ने। ये फीका होता है, इसमें मतलब आप अगर चखोगे तो इसमें कोई क्या होगा, टेस्ट नहीं होगा। तो ये फीका होता है, नीला इसका रंग होता है, गंधहीन होता है, इसमें गंध भी नहीं आता, नहीं आती। और ये क्या होता है, गाढ़ा द्रव होता है। ये तीव्र ऑक्सीकारक होता है, वह अपचायक भी होता है। इसमें तो इसमें क्या हो गया, हाइड्रोजन पेरोक्साइड में एच टू ओ टू में क्या होते हैं, ऑक्सीकारक भी होगा और ये अपचायक भी, अपचायक भी होगा। ये दोनों गुण इसमें पाए जाते हैं हाइड्रोजन पेरोक्साइड में। इसका उपयोग किया जाता है पुराने चित्रों को चमकाने में। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, पुराने चित्रों को चमकाने में किसका उपयोग किया जाता है, किया जाता है, तो पुराने चित्रों को चमकाने के लिए hydrogen peroxide H two O two का प्रयोग किया जाता है, जिसकी खोज की थी थिनार्ड ने। घाव तथा चोट पर उपयोग करते हैं। रेशम में बाल, हाथीदांत, ऊन और विरंजक, ऊन इनके विरंजन के रूप में, सौंदर्य प्रसाधन में भी इसका प्रयोग किया जाता है, दवा के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो आपको इतना ही याद रखना है कि पुराने चित्रों को चमकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड का। अमोनिया, अमोनिया का सूत्र है एन एस थ्री, इसकी खोज की थी प्रिस्टले ने। अमोनिया नाइट्रोजन का स्थायी हाइड्रो हाइड्राइड होता है। तो अमोनिया क्या है, अमोनिया बनता किससे है, ये नाइट्रोजन का स्थायी हाइड्रोइड होता है। सार्वजनिक जो मूत्र स्थल होते हैं वहाँ पे अमोनिया की बदबू आती है, आपको आप देखने देखा होगा, सार्वजनिक मूत्र स्थल होते हैं जहाँ पे हम मवेशी बांधते हैं तो वहाँ पे अजीब सी स्मेल आती है, वो एक अमोनिया की वजह से आती है। तो अमोनिया क्योंकि मानव क्या करता है, अपने शरीर से अमोनिया को बाहर निकालता है मूत्र के द्वारा। तो सार्वजनिक मूत्र स्थल है, मवेशी रहते हैं, वहाँ पे अमोनिया की क्या आती है, दुर्गंध आती है। इसका उपयोग किया जाता है अमोनिया का नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों के निर्माण में। जो नाइट्रोजन युक्त उर्वरक आते हैं आपकी यूरिया, आप सब क्या करते हो अपने खेतों में, जब खेती का टाइम आता है तब आप क्या करते हैं, ये खाद प्रयोग में लेते हैं। तो नाइट्रोजन युक्त जो उर्वरक हैं उनके निर्माण में अमोनिया का ही प्रयोग किया जाता है। नाइट्रिक अम्ल के निर्माण में, विस्फोटक पदार्थ के में भी अमोनिया एन एस थ्री का प्रयोग किया जाता है। कपड़े पर तेल लग जाता है या फिर ग्रीस के धब्बे हैं उनको हटाने के लिए भी अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है नाइट्रिक अम्ल या सोरे का तेजाब। नाइट्रिक अम्ल को दूसरे, दूसरा भी नाम है सोरे का तेजाब, इसका सूत्र है H N O three. Sulphuric अम्ल या गंधक का अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल को क्या बोलते हैं, गंधक का अम्ल भी बोलते हैं। इसका सूत्र है H two S O four. इसे रसायनों का राजा कहते हैं, तो इसलिए इस वजह से ये इंपॉर्टेंट है। मैंने इस तभी इसको लिखा है कि सल्फ्यूरिक अम्ल या फिर गंधक अम्ल, इसका सूत्र है H two S O four. तो H two S O four का दूसरा क्या नाम है? रसायनों का राजा। इसे कशिश का तेल भी कहते हैं। तो ये आपको सारा याद रखना सल्फ्यूरिक अम्ल के बारे में। गंधक का अम्ल H two S O four, रसायनों का राजा। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, इसको नमक का तेजाब भी बोलते हैं। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को एच सी एल को नमक का तेजाब बोलते हैं। Ammonium chloride N S four C L, अपने सेवन्थ नंबर पे है ammonium chloride N S four C L, इसे नौसादर भी कहते हैं। अमोनियम क्लोराइड को नौसादर भी नाम लिया जाता है, तो कोई सा भी नाम आ सकता है कि नौसादर का सूत्र बताओ तो N S four C L. इसका बर्तन पर कलई करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण का सूत्र है C A C A O C L two. इसे ये क्या होता है? विरंजक चूर्ण सफ़ेद रंग का होता है और पीने के पानी के शुद्धिकरण के लिए, लिए काम में आता है। इसमें से क्वेश्चन बनता है तो इसको आप ऐसे लाइटली मत लेना कि नाइट्रो नाइट्रिक अम्ल है उसका सूत्र क्या होता है तो H N O three. Sulphuric अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल क्या होता है? रसायनों का राजा H two S O four. Hydrochloric अम्ल को नमक का क्या कहते हैं? तेजाब कहते हैं। नौसादर का सूत्र, नौसादर का दूसरा नाम है, नाम है अमोनियम क्लोराइड और इसका सूत्र होता है N S four C L. विरंजक चूर्ण, विरंजक चूर्ण का सूत्र होता है C A O C L two. इसे पीने के पानी के शुद्धिकरण के लिए काम में लेते हैं। तो आपको सूत्र सूत्र इनका याद रखना है। जिंक सल्फेट, जिंक सल्फेट को सफ़ेद थोथा भी बोलते हैं, सफ़ेद कशिश भी बोलते हैं। ये क्या होता है? कवकनाशी होता है। जिंक हमेशा क्या काम में लेते हैं? पेट के कीड़े मारने के लिए भी काम में आता है ये जिंक सल्फेट। तो जिंक सल्फेट, सफ़ेद थोथा, सफ़ेद कशिश, ये क्या काम में आता है? कवकनाशी में। सिलिका, सिलिका होती है एस आई टू। सिलिका आपको पता है कि ये क्या होती है? मिट्टी में प्रेजेंट होती है, यानी प्रकृति में ये क्या होती है? विभिन्न रूपों में पाई जाती है। कांच में जेस पर जो आभूषण है उसमें काम में लिया जाता है इसको, प्रिज्म बनाने में, ऑप्टिकल लेंस बनाने में, क्योंकि इसमें छोटे छोटे कण होते हैं वो इतने मजबूत होते हैं कि आप कितने भी कोशिश कर लो टूटते कम है। इसलिए सिलिका क्या होती है? विभिन्न रूपों में पाई जाती है। इसका प्रयोग किया जाता है कांच में, जेस्पर जैसे आभूषण है उनमें, उनको बनाने में। ये सिलिका का रूप है जेस्पर, इसका प्रयोग किया जाता है आभूषण बनाने में, प्रिज्म बनाने में और ऑप्टिकल लेंस में। Plaster of Paris POP, plaster of Paris आप सब वाकिफ होते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस है पीओपी, ये सफ़ेद रंग का होता है, ये अति चिकना होता है, लेकिन कैल्शियम सल्फेट का ये अर्ध हाइड्रेट होता है। इसका देखो पीओपी का सूत्र देखो, सी ए एस ओ फोर और हाइड्रो, इसमें जल कितना है, एच टू कितना है, वन अपॉन टू, तो C S S O four one upon two H two. इसका निर्माण जिप्सम में सी एस ओ फोर के कितने परमाणु हैं, हाइड्रोजन, इसमें जल के दो परमाणु हैं, लेकिन जब इसको गर्म करते हैं टेम्परेचर कितना है, तीन सौ तिरानवे से लेकर चार सौ तीन तक अगर टेम्परेचर रखते हैं तब हमें ये प्राप्त होता है पीओपी। तो जल अब अगर आप पीओपी जब इसमें गर्म कर रहे हैं, जिप्सम को जब आप गर्म कर रहे हो, तब अगर आपने टेम्परेचर सही नहीं रखा, तब यहाँ पे क्या होगा, इसमें जो जल है वो अत्यधिक मात्रा में क्या होता है, जल निकल जाता है, जिस वजह से इसको क्या बोलते हैं, मर्त ज्वलित प्लास्टर बोलते हैं। तो मर्त ज्वलित प्लास्टर कौन सा हो गया कि इसमें क्या हो गया, जल की मात्रा कम हो गई। जल की मात्रा भी सही होनी चाहिए। आपने देखा होगा सीमेंट के साथ में पीओपी को मिला के लगाया जाता है, क्योंकि ये जैसे जैसे सूखता है, गीला रहता है तब तो क्या रहेगा, ये चिकना रहेगा और कोमल रहेगा, लेकिन जैसे जैसे ये सूखेगा तो ये बिल्कुल टाइट हो जाएगा पत्थर के समान। तो इसका प्रयोग किया जाता है भवन निर्माण में, मूर्तियाँ बनाने में, सजावट के सामान बनाने में, अग्निशय पदार्थों में, चौक बनाने में, टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग किया जाता है। आपने देखा होगा किसी का हाथ टूटा है तो उसकी पट्टी के साथ में जो वाइट वाइट लगाते हैं कि वो ऐसे होता है कि आप इसके मार लो तो भी वो नहीं टूटे, तो उसमें क्या लगाते हैं, पीओपी लगाया रहता है। तो ये प्लास्टर ऑफ पेरिस था। सिलिका बता दी, जिंक सल्फेट, विरंजक चूर्ण, C A C A O C L two. आप एक दो बार इस वीडियो को पढ़ेंगे सुनेंगे तो ही आपके ये सारे याद हो जाएंगे। ये आसान आसान है, बिल्कुल जनरल साइंस है जो डेली आप काम में लेते हैं, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, वही क्वेश्चन एग्जाम में ज़्यादा आते हैं। Okay, thank you for watching my video. Next video में हम पढ़ेंगे मिश्रण के बारे में।